दोस्तों, अगर आपको भी एक निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है तो अब एक न्यू निवास प्रमाण पत्र बनवाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो चुका है। मैंने यहाँ पर मात्र पाँच दिनों पहले ही अप्लाई किया था, मात्र पाँच दिनों के अंदर ही हमारा निवास प्रमाण पत्र बनके तैयार हो चुका है और हमने इसे डाउनलोड भी कर लिया है। लेकिन दोस्तों, ऑनलाइन निवास प्रमाण पत्र बनवाने को लेकर के काफ़ी लोगों के मन में एक कन्फ्यूजन रहता है कि इस निवास प्रमाण पत्र पर हम मोहर और सिग्नेचर किसके करवाएंगे। तो यहाँ पर जब ये आप लोग खुद से निवास प्रमाण पत्र अप्लाई करेंगे, इस पर आपको किसी के भी सिग्नेचर या फिर मोहर लगवाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि इस निवास प्रमाण पत्र पर ही साफ-साफ लिखा हुआ है, यह प्रमाण पत्र इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी सिस्टम द्वारा तैयार किया गया है तथा डिजिटल सिग्नेचर से हस्ताक्षरित है एवं आवेदक द्वारा स्वयं की लॉगिन आईडी के माध्यम से डाउनलोड किया गया है। यहाँ पर दोस्तों जिसने भी ये निवास प्रमाण पत्र तैयार किया है उसके यहाँ पर डिजिटली सिग्नेचर किए हुए हैं, इसलिए आप लोगों को इस पर किसी भी मोहर या फिर सिग्नेचर लगवाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं, अगर आप लोग भी निवास प्रमाण पत्र घर बैठे ही अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कितने रुपए की फीस का पेमेंट करना है और कौन-कौन से दस्तावेज को अपलोड करना है। फीस की बात करें तो ओनली पंद्रह रुपए की आपको ऑनलाइन ही फीस का पेमेंट करना है। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए, एक पासपोर्ट साइज का फोटो होना चाहिए और इसी के साथ में एक स्व प्रमाणित घोषणा पत्र, जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसका प्रिंट आउट निकलवा करके आपको वहां पर अपना नाम, एड्रेस और सिग्नेचर करने हैं और दोबारा से आप लोगों को यहाँ पर अपलोड कर देने हैं। ये तीन डॉक्यूमेंट ही लगेंगे और आप लोग अपने निवास प्रमाण पत्र को ऑनलाइन ही बना सकते हैं। तो चलिए अब मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप एक न्यू निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप के गूगल को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है ई डिस्ट्रिक्ट। इतना टाइप करने के बाद में आपको सर्च कर देना है। इसके बाद में जो भी पहले नंबर पर आपको लिंक दिखाई देगा ई डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में आप यूपी ई डिस्ट्रिक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले तो यहाँ पर लॉगिन करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि आपको यहाँ पर सिटीजन लॉगिन ई साथी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको एक न्यू आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना होगा, जो कि आप लोग बिल्कुल फ्री में क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। इसके बाद में सबसे पहले आपको कोई भी एक लॉगिन आईडी टाइप कर देनी है। इसके बाद में उपलब्धता की जांच करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर वो लॉगिन आईडी अवेलेबल होगी तो आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आवेदक का नाम, इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करनी है। यहाँ पर आपको लिंक सिलेक्ट कर लेना है। जो भी कंप्लीट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। आपके एरिया का जो पिन कोड है वो यहाँ पर डालेंगे। इस लिस्ट में से आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर को फिल करना है। ईमेल आईडी अगर है तो यहाँ पर फिल करेंगे, नहीं है तो छोड़ देंगे। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करके सुरक्षित करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद में आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा, जिसमें कि आप लोग इसका एक न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद में आप लोगों को लॉगिन करना पड़ेगा, जिसके लिए आप मुख्य पृष्ठ पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको login ID, password, captcha code डाल करके सबमिट करेंगे। इसके बाद में जो भी पासवर्ड आप लोगों के मैसेज पर गया है उस पासवर्ड को आप लोगों को चेंज करना पड़ेगा, एक न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। न्यू पासवर्ड क्रिएट करने के बाद में दोबारा से आप लोग इसी पेज पर आएंगे। यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी डालनी है, जो न्यू पासवर्ड बनाया वो यहाँ पर डालेंगे। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में आप लोग इस पोर्टल पर पूरी तरह से लॉगिन हो जाएंगे और इसमें जितनी भी सर्विसेज हैं सभी सर्विसेज को आप लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पर एक न्यू निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने वाले हैं, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा निवास प्रमाण पत्र, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र सेवा हेतु आधार ई के वाई सी सत्यापन। पहले दोस्तों ये ऑप्शन नहीं था, आप लोग डायरेक्ट ही बिना आधार ई के वाई सी से निवास प्रमाण पत्र अप्लाई कर सकते थे, लेकिन अभी जल्दी ही इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। तो अब आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप लोग ई के वाई सी के माध्यम से अपने निवास प्रमाण पत्र को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर को एंटर करना है। ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ पर आपको कंसेंट देना है और इसके बाद में आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। ऐसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप लोगों के सामने एक न्यू निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन अप्लाई करने का पूरा फॉर्म आ जाएगा, जिसमें कि कुछ डिटेल आपके आधार कार्ड से ही ले ली जाएगी। यहाँ पर आपका name, gender, date of birth ये आप लोगों को फिल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने पिता, पति या फिर संरक्षक का नाम टाइप कर देना है। यहाँ पर आपको माताजी का नाम फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको जन्म स्थान फिल कर देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को अपने कंप्लीट एड्रेस को फिल करना है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर मकान नंबर फिल करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपने मोहल्ला या फिर पोस्ट ऑफिस का नाम फिल करना है। डिस्ट्रिक्ट आपका पहले से ही फिल रहेगा, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय डिस्ट्रिक्ट दिया होगा वही डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को इस लिस्ट में से अपनी तहसील को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को अपने थाना को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को अपने ग्राम का नाम सिलेक्ट कर लेना है। पूरी लिस्ट गांव की आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर को एंटर करना है। अब यहाँ पर निवास की अवधि यानी कि ये जो आपने एड्रेस दिया है इस एड्रेस पर आप कब से रहते हैं, तो अगर आप जन्म से ही रहते हैं तो यहाँ पर जन्म से सिलेक्ट करना है, लेकिन अगर आप लोग जन्म के बाद में रहते हैं तो वर्ष भरने वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और आप लोगों को वर्ष को टाइप करना है। इसके बाद में आपसे पूछा जा रहा प्रमाण पत्र बनवाने की आवश्यकता, यानी कि आप लोग ये निवास प्रमाण पत्र क्यों बनवा रहे हैं, तो वो रीज़न आप लोगों को यहाँ पर टाइप कर देना है। क्या इससे पहले निवास प्रमाण पत्र जारी हुआ है, अगर जारी हुआ तो हाँ, नहीं तो नहीं वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। इसके बाद में यहाँ पर आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया है या फिर नहीं, तो हमने अभी नहीं किया इसलिए नहीं वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने परिवार की राशन कार्ड संख्या या फिर परिवार आईडी को फिल करना है। कई बार ये जो राशन कार्ड संख्या है ये ऑटोमेटिक ही आपके आधार कार्ड से ही ले ली जाती है और यहाँ पर फिल हो जाती है। लेकिन अगर आपके पास में राशन कार्ड नहीं है फिर भी आप लोग एक न्यू निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा। तो डॉक्यूमेंट की पूरी लिस्ट मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं। चुने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे दस्तावेज आ जाएंगे, जिसमें कि सबसे पहले तो आपको अपना एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो अपलोड करना है। इसके बाद में एक स्व प्रमाणित घोषणा पत्र अपलोड करना है। ये जो दस्तावेज है इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और उसे डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद में आपको इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेना है और आप लोगों को इस घोषणा पत्र को भर के यहाँ पर अपलोड कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को राशन कार्ड या फिर बिजली बिल की छाया प्रति ये आपको अपलोड नहीं करना है, फिर भी आपका निवास प्रमाण पत्र बन जाएगा। वोटर कार्ड भी अपलोड नहीं करना है, अन्य वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार कार्ड को अपलोड कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को टाइप करना है आधार कार्ड और इसके बाद में यहाँ पर चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका आधार कार्ड जहाँ कहीं पर भी रखा है उसे सिलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, सबसे पहले एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो अपलोड करना है, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र अपलोड करना है और साथ ही आपको आधार कार्ड अपलोड करना है। बस ये तीन डॉक्यूमेंट ही आपको अपलोड करने हैं। और जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे तो यहाँ पर उनका साइज भी देख लेना है, नहीं तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने में काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। जो फोटो अपलोड करेंगे इसका मैक्सिमम साइज जो है पचास के बी होना चाहिए और जो दस्तावेज अपलोड करेंगे इनका मैक्सिमम साइज हंड्रेड के बी होना चाहिए। अगर आपको साइज कम करना नहीं आता है तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में आपको दर्ज करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आपका जो यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र का पूरा आवेदन फॉर्म है वो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। एक आपको आवेदन संख्या भी मिल जाएगी। इसके बाद में आपको कुछ नीचे की साइड में आना है, आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए होंगे वो डॉक्यूमेंट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अब आप लोगों को इसका सेवा शुल्क भुगतान करना है, जो कि मैं आप लोगों को बता चुका हूं। तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेवा शुल्क भुगतान करें, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर कितने रुपए का पेमेंट करना है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो, पंद्रह रुपए का ऑनलाइन ही पेमेंट कंप्लीट करना है। प्रोसीड विद पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ पर पेमेंट करने के काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे कि आप नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्यूआर कोड और यूपीआई। तो अगर आपको क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट करना है, क्यूआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, सिलेक्ट your QR Bhim UPI select कर लेंगे और इसके बाद में मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके डिस्प्ले पर क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पंद्रह रुपए की फीस का आपको पेमेंट कंप्लीट कर देना है। जैसे ही पेमेंट कंप्लीट करेंगे आपके सामने एक फीस रिसिप्ट जनरेट होके आ जाएगी। लेकिन अगर आपको फीस रिसिप्ट नहीं मिलती है तो मैं आप लोगों को दोबारा से दिखा देता हूं कि कहां से आपको फीस रिसिप्ट को डाउनलोड करना है। तो आपको इसके होम पेज पर आ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, रसीद की प्रतिलिपि। इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे।
आवेदन संख्या आपको यहाँ पर फिल करना है और सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो रिसिप्ट होगी एक्नॉलेजमेंट स्लिप वो आपके सामने आ जाएगी। अब आप लोगों को क्या करना है, एक ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा आवेदन की सूची, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए जो निवास प्रमाण पत्र हमने अप्लाई किया है उसकी फीस का पेमेंट भी कंप्लीट हो चुका है, इसलिए यहाँ पर लिख के आ चुका है applied and forwarded to concern officer. हमारा निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन ही सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है और हमारा जो डॉक्यूमेंट है वह कंसर्न ऑफिसर के पास में फॉरवर्ड कर दिया गया है। अब आपको यहाँ पर मात्र पाँच से छः दिनों तक वेट करना है। पाँच छः दिनों के अंदर ही या फिर एक हफ्ते के अंदर ही आपका जो निवास प्रमाण पत्र है वह बनके तैयार हो जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको ये जो सर्टिफिकेट है वह डाउनलोड कहां से करना है। साइड में आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा निस्तारित आवेदन, आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर कास्ट, इनकम, डोमिसाइल तीनों ही ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो हमने यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया था तो हम इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में जितने भी आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट बने हुए होंगे वो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएंगे। अब इसे डाउनलोड करने के लिए आपको एप्लीकेशन नंबर पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपका जो निवास प्रमाण पत्र है वह बन के आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। जैसा कि मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ कि इस सर्टिफिकेट पर आप लोगों को किसी भी मोहर या फिर सिग्नेचर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों ये जो सर्टिफिकेट है वह पूरी तरह से डिजिटली हस्ताक्षरित है। अब आप लोगों को करना क्या है, यहीं पर एक प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप लोग इसका एक प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास में अभी प्रिंटर अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में इसे सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद में किसी भी प्रिंटर की शॉप पर जाएंगे और वहाँ पर जिसके पास में भी प्रिंटर अवेलेबल है इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेंगे और प्रिंट आउट निकलवाने के बाद में आप लोग इस वाले निवास प्रमाण पत्र को कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही मात्र पंद्रह रुपये में एक न्यू निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं।